Example number 42, हमें इंटीग्रेट करना है sine two x cos two x divided by under root nine minus cos की पावर फोर टू एक्स। देखो कैसे करेंगे, integration of sine two x cos two x divided by, अगर मैं इसको ऐसे लिख दूँ nine minus cos square two x की पावर टू, एक ही बात है, है कि नहीं, एक ही बात है। अगर इसको स्क्वायर करूँगा तो सेम टू सेम वही आ जाएगा, कॉस की पावर फोर टू एक्स, एक ही बात है। अब देखो मैंने ऐसा क्यों किया, अगर मैं कॉस स्क्वायर टू एक्स को टी मान लूँ, अगर मैं कॉस स्क्वायर टी एक्स को, कॉस स्क्वायर टू एक्स को टी मान लूँ तो क्या बनेगा बताओ, कुछ बनेगी बात। अगर मैं लेट कर लेता हूँ cos square two x is equal to t, अब कर दो डिफ्रेंशिएट बोथ साइड, तो क्या आएगा मेरे पास टू कॉस टू एक्स, पावर कर दिया हमने। अब करो कॉस का, तो कॉस का आएगा हमारे पास साइन माइनस का, तो माइनस साइन टू एक्स। अब टू ऐसा करो तो आएगा two d x is equal to d t, यही आएगा। अब डी टी छोड़ के बाकी सब उस साइड ले जाओ, तो डी टी छोड़ दिया हमने, बाकी सब इस साइड आ गया, तो डी एक्स छोड़ के तो क्या आ गया बाकी, बाकी सब उस साइड, तो डी टी ओवर में two cos two x minus sign बाहर निकाल लिया, sine two x. Okay, d x की वैल्यू आ गई हमारे पास। अब बस पुट करना है इसमें, पुट कर दो, तो अब पुट कर दो तो integration of sine two x cos two x divided by under root nine minus t square हो जाएगा, क्योंकि कॉस स्क्वायर टू एक्स को हमने टी लेट किया है तो टी स्क्वायर, डी एक्स की वैल्यू ये पूरी है तो डी टी ओवर में minus two cos two x, देखो यहाँ पे टू और टू फोर आया होगा, टू और टू फोर, माइनस टू नहीं माइनस फोर होगा यहाँ पे। ओके, तो माइनस फोर है ये, minus four cos two x और साइन टू एक्स, यही आएगा। ओके, अब जो कैंसिल हो रहा है कैंसिल कर दो, ये पूरा कैंसिल हो जाएगा। बचेगा क्या हमारे पास, बचेगा हमारे पास ये माइनस फोर बाहर निकाल लो कांस्टेंट, तो one by minus four integration of one divided by under root nine minus t square d t, यही आएगा। ओके, अच्छा ये किसका फॉर्मूला होता है बताओ आप, ये कुछ ऐसा हो रहा है देखने में, one by under root a square minus x square d x, कुछ ऐसा हो रहा है। इसका फॉर्मूला होता है ये sine inverse x upon a कुछ आया याद, इसका होता है, बस पुट कर दो आप, तो minus one by four sine inverse t by a की वैल्यू क्या है यहाँ पे थ्री स्क्वायर जो कि नाइन आया, तो t by three plus c. अब बस टी की वैल्यू पुट कर दो, टी की वैल्यू क्या थी हमारे पास ये, तो इज इक्वल टू आ गया हमारे पास one by four minus sine बाहर sine inverse cos cos square two x over में, ओवर में थ्री, ओवर में three, okay plus c. Okay, this is our answer, A N S answer. Okay, S solve करना है इसे।